मान लीजिए आपने बड़े उत्साह से किचन में शाही पनीर बनाया। मार्केट से आप फ्रेश पनीर लेकर आए, खुद अपने हाथों से मसाले तैयार किया, काजू क्रीम वगैरह वगैरह डालकर अपने हिसाब से सही विधि फॉलो कर अपना पसंदीदा रेसिपी तैयार किया। परंतु किसी अज्ञात कारणवश आपकी शाही पनीर बेस्वाद बन गई। अब आप अफसोस से गले जा रहे हैं। शाही पनीर न मुंह के अंदर जा रहा, न डस्टबिन की भेंट चढ़ पा रहा। फिर जब उस प्यार से बनाई गई रेसिपी का टाइम पूरा हो गया, बदबू हवाओं में फैलने लगी, तो मजबूरन आपने उसे डस्टबिन बैग के सुपुर्द कर दिया। फिर भी उसे आप फेंक नहीं पाए क्योंकि मोह हो गया था आपको। तो अब आपने उस बदबूदार सब्जी को डस्टबिन बैग में अच्छे से पैक करके खूबसूरत कवर चढ़ाकर सजाकर अपने ड्राइंग रूम में रख लिया। जब भी दिल किया उसे खोल के सूंघ लिया, कोई आया उसे भी खोल कर सूंघाया। सभी मानो एक तरह की खुशबू से एक सार हो गए। क्या आप इसे महसूस कर पा रहे हैं? बस यही हाल होता है हमारा जब हम अपनी पुरानी दुखद यादों को अपने अंदर समेटे फक्र महसूस करते हैं। याद न जाए बीते दिनों की, जाके न आए जो दिन, उसे दिल क्यों बुलाए, उसे दिल क्यों बुलाए। जिंदगी में कुछ गलत हो गया, शायद रॉंग नंबर लग गया, परंतु हम उन्हें सहेज कर रखते हैं। जब भी दिल करता है यादें ताज़ा कर लेते हैं, जब भी उदास होते हैं ताने मार लेते हैं, गाली दे देते हैं, दोष मढ़ देते हैं। पर नहीं, उन कड़वी यादों को अपने अंदर से उठाकर बाहर नहीं फेंकेंगे। दिखावे की वस्तु की तरह उसे संजो कर रखेंगे। देखो तो सही, मेरा सीना कहाँ कहाँ से छलनी है। अरे दोस्तों, मेहमानों, आओ बैठो, तुम्हें अपने दाग दिखाऊं। हर वैरायटी के घाव हैं मेरे पास तुम्हारे स्वागत के लिए। मेरी तो जिंदगी भर की कमाई है ये। घटनाएं घटित होकर इतिहास बन जाती हैं, पर उनकी यादें हमारे मन पर आज भी घर बनाए बैठी होती हैं। तभी तो जब भी दिल करता है हम उसे क्लिक कर लेते हैं। ये नहीं सोचते कि हमारे मन पर उनकी छाप और भी गहरी हो रही है। उस मन पर जो शरीर छूटने के बावजूद आत्मा के साथ यात्रा करता है, पुनर्जन्म लेता है और वैसी ही घटनाओं को दोबारा आकर्षित करने का सामर्थ्य रखता है।
अगर उन यादों को हम खुद से बाहर नहीं निकालेंगे तो न केवल इस जन्म में बल्कि कई अगले जन्मों में उन दुखद घटनाओं को बार बार अपनी ज़िंदगी में आकर्षित करते रहेंगे। संभव है कि उसी तरह या उससे भी बढ़कर दर्द लिए कराहेंगे, छटपटाएंगे, सीना छलनी करेंगे और ये सिलसिला चलता रहेगा और उम्र से लंबी सड़कों पर कई जन्मों तक हम जिंदगी में बस रीस्टार्ट बटन ही दबाते रह जाएंगे। क्या आपका भी सीना छलनी है? क्या आप भी अपनी पुरानी यादों को अब तक भूल नहीं पाए हैं? मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।